अभिनेत्री रिचा चटधा ने बताया कि वेह फिल्म की कहानी की योगता के आधार पर ही किसी फिल्म के लिए हामी भरती हैं ओए लकी, लकी ओए, गैंग्स ओफ वासेपूर, मसान और सरबजीत जैसी फिल्मों का हिस्सा रही रिचा की जिया और जिया को छोड़कर ज्यादतर फिल्मे बॉक्स आफिस पर सखल रही है असमान ये फिल्मों के चैन को लेकर पूछे गए सवाल पर रिचा ने आए एनएस से कहा मैं फिल्मों की क्षमता के आधार पर ही उनका चैन करती हूँ लेकिन हमें समझना पड़ता है कि कभी-कभी कागज पर कहानी जैसी दिखती है पर दे पर आने के बाद वे वैसी नहीं दिखती उन्होंने कहा कुछ कहानिया निर्मान की प्रक्रिया में खोर जाती है मेरी फिल्म जिया और जिया के साथ भी यही समस्या रही हाला कि एक अभिनेत्री के रूप में मैं समझती हूँ कि यह फिल्म गलत निर्देशन की ओर जा रही है लेकिन मैं इस मामले में ज्यादा कुछ नहीं कर सकती हाला कि वे काफी उत्साहित हैं क्योंकि उनकी दो फिल्मे देश दास देव और तीन स्टोरीज रिलीज के लिए तैयार हैं जिनसे उन्हें काफी उम्मीदे हैं